तो खाली प्रोडक्ट सेलिंग नहीं कर रहा, क्योंकि वो आपके ब्रांड को भी आगे लेकर जा रहा है। तो आप उसको अपनी तरफ से क्या सपोर्ट देंगे ताकि वो उस बिजनेस को सही तरीके से एस्टेब्लिश कर सके। और कोई व्यक्ति आपको बिजनेस ऑफर करता है तो आप सबसे पहले क्या कहेंगे कि लाओ आपका क्या बिजनेस प्रपोजल है, आपके बिजनेस में क्या इन्वेस्टमेंट है, कितना एरिया चाहिए, कितना बजट होगा। अगर आप प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या इंपोर्ट करते हैं और उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहते हैं, तो आप डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, डीलरशिप नेटवर्क, उस बिजनेस के लिए कितना एरिया रिक्वायर्ड है वो एरिया आप डिफाइन करें और ये भी डिफाइन करें।
हाय फ्रेंड्स
मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं BusinessGrowth Strategy के इस कोर्स में। फ्रेंड्स, BusinessGrowth Strategy के इस कोर्स में हमने बिजनेस को कैसे डिज़ाइन करना है, क्या डॉक्यूमेंटेशन होगा, क्या प्रोसेस होगा, क्या सिस्टम होगा, एसओपीज कैसे डिज़ाइन करनी है, इन बहुत सारे विषयों पर बात की है। आज हम बात करते हैं कि जब अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर लेकर आप जाना चाहेंगे तो एक्सपेंशन होगा कैसे। सबसे पहले आपकी रिटेल सेल बढ़नी चाहिए। बिजनेस की ग्रोथ के लिए आपकी जो सेल्स है वो प्रोग्रेसिव स्टेज में बढ़नी चाहिए। इसके साथ साथ आपके बिजनेस के प्रपोजल में इन्वेस्ट करने के लिए इन्वेस्टर्स आपके पास आने चाहिए, चाहे वो फ्रेंचाइजी नेटवर्क के थ्रू हो, डीलरशिप नेटवर्क के थ्रू हो, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के थ्रू हो, सी एंड एफ नेटवर्क के थ्रू हो। लेकिन इन सभी चीज़ों को करने के लिए आपको राइट marketing स्ट्रेटेजी की ज़रूरत पड़ेगी। और पिछली कुछ क्लासेस में मैंने आपको traditional and modern method of marketing के बारे में बताया था और आपसे ये भी कहा था कि आगे हम चल के डिजिटल marketing के बारे में बहुत सारी चीज़ों को सीखेंगे और समझेंगे। तो आज हम बात करेंगे marketing स्ट्रेटेजीज, कौन-कौन सी, सेल्स एंड ग्रोथ स्ट्रेटेजी के बारे में कि भाई सेल्स भी हो और ग्रोथ भी हो। ट्रेडिशनल marketing में मैंने आपको बताया था कि आप होर्डिंग्स, पोस्टर्स, लीफलेट्स, marketing एग्जीक्यूटिव्स को बाजार में भेजकर, क्लाइंट्स के पास भेजकर बहुत अच्छी लीड जनरेट कर सकते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट एंड वैल्यूएबल जो marketing स्ट्रेटेजी है वो है डिजिटल marketing स्ट्रेटेजी। अब डिजिटल marketing स्ट्रेटेजी में आपको इस कॉन्सेप्ट को समझना है। ध्यान रखिए, आप एज ए डायरेक्टर अपनी कंपनी में अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाना चाहते हैं, लेकिन आपकी टीम सही तरीके से काम करेगी वो इस बात पर निर्भर करता है कि आप उनको क्या गाइडलाइंस देते हैं। तो आपको डिजिटल marketing खुद नहीं करनी है, खुद करनी है तो आपको एक सिस्टमेटिक कोर्स करना पड़ेगा किसी भी इंस्टीट्यूट से, किसी भी एजेंसी से, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है। आपको ज़रूरत है डिजिटल marketing के बारे में चीज़ों को समझने की, समझने के बाद ऐसे स्टाफ को हायर करने की जो आपके लिए ठीक तरीके से काम कर सके। तो बात करते हैं डिजिटल marketing में हमें क्या करना है ताकि हमारी सेल्स एंड marketing दोनों की ग्रोथ हो। सबसे पहले सोशल मीडिया एंगेजमेंट। फ्रेंड्स, कहते हैं ना कि दुनिया में अगर आप सबसे ज़्यादा कनेक्टेड हैं तो वो ऑफलाइन नहीं ऑनलाइन कनेक्टेड हैं। हो सकता है ऑफलाइन में आप 10, 20, 50, 100 लोगों के साथ कनेक्टेड होंगे, लेकिन ऑनलाइन में आप हज़ारों लाखों लोगों से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ज़रिए कनेक्ट हो सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सोशल मीडिया एंगेजमेंट पर ध्यान देना है कि आप अपने ऑर्गेनाइजेशन का इस तरह का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म तैयार करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एंगेज कर सकें या उनके साथ कनेक्शन में बने रहें। उसके लिए क्या करना है, सोशल मीडिया नेटवर्क क्रिएशन। आपकी टीम आपके लिए सोशल मीडिया नेटवर्क क्रिएशन करेगी। अब सोशल मीडिया नेटवर्क क्रिएशन का मतलब क्या है कि सोशल मीडिया के जो डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ आपकी कंपनी की आइडेंटिटी, उनके अकाउंट, उनके पेजेस, उनके हैंडल्स डिज़ाइन करेगी। जैसे फेसबुक हो गया, लिंक्डइन है, ट्विटर है, पिनिंटरेस्ट है, इंस्टाग्राम है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पर हम अपना सोशल मीडिया नेटवर्क क्रिएट कर सकते हैं। सोशल मीडिया नेटवर्क क्रिएशन में ये सारी चीज़ आ गई, फेसबुक, लिंक्डइन, पिनिंटरेस्ट, वीमो, टिकटॉक। आप ऐसे बहुत सारे लोग कहेंगे टिकटॉक तो इंडिया में है ही नहीं, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज़ में टिकटॉक है। अगर आपको उस कंट्री में व्यापार करना तो टिकटॉक का अकाउंट आपका उस कंट्री में होना चाहिए। Instagram, Hi5, Blogger, Likee, Reddit, Tumblr, ये सारे वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं जो आपको अधिक प्रमोशन आपके बिजनेस के लिए देते हैं। ज़रूरत है इन सभी पे आपके अकाउंट्स होने की और अकाउंट के साथ साथ पब्लिक के साथ एंगेजमेंट बढ़ाने के लिए एंगेजिंग कंटेंट को वहाँ पर डालने की। आप SEO, search engine optimisation के ज़रिए भी अपनी कंपनी की वेबसाइट या अपने सोशल प्लेटफॉर्म को प्रमोट कर सकते हैं। अब SEO का मतलब क्या है? सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, कि सर्चेस के जितने इंजन्स बने हुए हैं, जैसे गूगल एक बहुत बड़ा सर्च इंजन है, है ना, तो जो सर्च इंजन है वहाँ पर आपकी वेबसाइट सर्चिंग के टॉप पेज पर रैंक करे, उसके लिए ज़रूरत है आपकी वेबसाइट की SEO करने की। SEO के अलावा SMO, social media optimisation. आपके social media platform different different हैं, लेकिन सभी आपस में ऑप्टिमाइज नहीं है। उनको ऑप्टिमाइज करने के लिए ज़रूरत क्या होती है कि एक सोशल मीडिया नेटवर्क को दूसरे सोशल मीडिया नेटवर्क से कनेक्ट करने की। जब ये कनेक्टिविटी होती है तो व्यक्ति एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर पहुंच जाता है। जैसे जो यूट्यूब अकाउंट आप देखते हैं वहाँ पर पाँच पॉइंट दिए होते हैं, आप फेसबुक पर जा सकते हैं, आप लिंक्डइन पर जा सकते हैं, आप वेबसाइट पर जा सकते हैं, आप इस प्लेटफॉर्म पर जा सकते हैं, आप नेक्स्ट चैनल पर जा सकते हैं, है ना। तो वो सारे क्या है, सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन के पार्ट हैं। Social media marketing, friend, social media marketing भी ना दो तरह से होती है। एक ऑर्गेनिक, जहाँ पर आप अपनी सोशल मीडिया को सोशल मीडिया पर सारी इन्फॉर्मेशन को पोस्ट करते हैं, कंटेंट के रूप में, इमेजेस के रूप में, वीडियो के रूप में, हैशटैग्स के रूप में, ताकि आप आसानी से लोगों तक पहुंच सकें। इसके अलावा सोशल मीडिया marketing में आप पेड प्रमोशन भी चला सकते हैं। जैसे फेसबुक कहता है आप फ्री में पोस्ट कर सकते हैं, या फेसबुक कैंपेन के ज़रिए आप आसानी से अपनी पोस्ट को बूस्ट कर सकते हैं, डिज़ायर्ड रिजल्ट तक अपनी पोस्ट को पहुंचा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप दिल्ली में काम कर रहे हैं लेकिन आप चाहते हैं कि पंजाब में मेरा एक सेंटर हो, तो आप पंजाब में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपनी पोस्ट को बूस्ट कर सकते हैं, ताकि आपकी सबसे ज़्यादा पोस्ट की विजिबिलिटी पंजाब में हो। पंजाब की बात नहीं है, आप यहाँ बैठे बैठे यूएस, यूके, कनाडा, जहाँ भी आप अपनी पोस्ट को प्रमोट करना चाहते हैं, आप उस तरह के एरिया को टारगेट करके आप अपनी पोस्ट को आसानी से प्रमोट कर सकते हैं। पीपीसी, पे पर क्लिक, आपको ज़रूरत है अपनी सोशल मीडिया प्रेजेंस को बढ़ाने की, तो आप गूगल के एक प्लेटफॉर्म पर पे पर क्लिक के ऑप्शन को लेकर क्लिक बेस्ड प्रमोशनल एक्टिविटी करके ज़्यादा डिज़ायर्ड रिजल्ट हासिल कर सकते हैं। वहाँ पर क्लिक के हिसाब से आपके पैसे लगने वाले हैं, विजिबिलिटी के पैसे नहीं होंगे। तो पे पर क्लिक के माध्यम से भी आप अपनी पोस्ट को या अपने कंटेंट को प्रमोट कर सकते हैं। अब यहाँ कंटेंट की बात मैं आपको बता दूं, कंटेंट क्या हो गया, जैसे आप रिटेल करते हैं तो रिटेल से संबंधित आपकी पोस्ट, आपके वीडियोस, आपके कंटेंट, आपके इंफॉर्मेशन, चाहे कंज्यूमर बेस्ड हो, मैन्युफैक्चरर बेस्ड हो, बी टू बी हो, बी टू सी हो, किस तरह के लोगों के लिए आप प्रोडक्ट बनाते हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन। अगर आप फ्रेंचाइजी करते हैं तो आपकी फ्रेंचाइजी से रिलेटेड एडवर्टाइजमेंट क्या रिक्वायरमेंट है, कितना एरिया रिक्वायर्ड है, कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, क्या रेशियो ऑफ प्रॉफिट होगा, क्या प्रोडक्ट है, है ना। अगर आप डीलरशिप देते हैं तो आपकी डीलरशिप से संबंधित पोस्ट्स आपकी डिज़ाइन हो सकती हैं कि this company is offering dealership. तो डीलरशिप है, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, मास्टर फ्रेंचाइजी है, सी एंड एफ है, आप किसी भी तरह के प्लेटफॉर्म को एडवर्टाइज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का सहारा लेना ही पड़ेगा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहेगा, अगर आप सोशल मीडिया पर अच्छे से अपने आप को प्रमोट करना चाहते हैं, वो है कंटेंट राइटिंग। आपका कंटेंट बहुत बढ़िया होना चाहिए। ब्लॉग्स के ज़रिए, आर्टिकल के ज़रिए, वेबसाइट के ज़रिए, प्रेस रिलीज़ के ज़रिए आप अपने कंटेंट को प्रमोट कर सकते हैं और कंटेंट के माध्यम से लीड जनरेट कर सकते हैं। और वो लीड कुछ भी हो सकती है, रिटेल सेल की भी हो सकती है, बी टू बी भी हो सकती है, बी टू सी भी हो सकती है, होलसेल भी हो सकती है, फ्रेंचाइजी, डीलरशिप, डिस्ट्रीब्यूटरशिप की भी हो सकती है। गूगल कहता है कि हमारे साथ आप एक एडवर्ड अकाउंट खोलिए और एडवर्ड अकाउंट के माध्यम से आप अपने एडवर्टीजमेंट्स को प्रमोट करना शुरू कर दीजिए। हम आपको गूगल के फर्स्ट पेज पर दिखाएंगे, हम डिस्प्ले में दिखाएंगे, हम यूट्यूब पर दिखाएंगे। गूगल से संबंधित जितने भी प्लेटफॉर्म वहाँ पर आपका विज्ञापन दिखाया जाएगा। अब विज्ञापन कैसे डिज़ाइन करना है ये एक अलग अपने आप में एक बात है। वो एक्सपर्ट्स आपके पास होने चाहिए जो आपके राइट एडवर्टीजमेंट को डिज़ाइन कर सकें, रिटेल से संबंधित या होलसेल से संबंधित। गूगल एडसेंस, गूगल कहता है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाएं या अपने ब्लॉग पर जाएं, आप वहां पर बाकी लोगों का एडवर्टीजमेंट बुक करके भी अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर सकते हैं और अपने लिए एक सोर्स ऑफ अर्निंग भी जनरेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल बताता हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल है Dr. Amit Maheshwari, तो वो जो है वो एडसेंस के माध्यम से हम वहाँ पर वीडियोस डालते हैं, पोस्ट करते हैं, तो बहुत सारे लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुँचती है। हमारा सोर्स ऑफ अर्निंग क्या है, जब लोग वीडियो देखते हैं तो उस पर जो एडवर्टीजमेंट आती है उसका एक रेवेन्यू शेयर यूट्यूब हमारे साथ करता है, तो ये हमारा सोर्स ऑफ अर्निंग है। अब चाहे हम अपने बिजनेस को भी एडवर्टाइज करें, उसको भी जब लोग देखते हैं तो भी गूगल एडसेंस के माध्यम से हमें पैसा आता है। तो हम अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, फ्रेंचाइजी नेटवर्क को एक्सपेंशन की ओर ले जाने के लिए हम लोग एडसेंस का इस्तेमाल भी करते हैं और कई बार गूगल एडवर्ड के थ्रू हम पेड प्रमोशन चला के भी अपने बिजनेस को एडवर्टाइज करते हैं। तो ये वो तरीका है जिससे हम सेल्स को और बिजनेस को ग्रोथ की ओर ले जा सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी क्लासीफाइड वेबसाइट्स हैं जहां पर आप बिना किसी कॉस्ट के अपनी रिक्वायरमेंट या अपनी कंपनी की इंफॉर्मेशन या प्रोडक्ट की जानकारी पोस्ट कर सकते हैं। बिजनेस क्लासिफाइड वेबसाइट्स, वहाँ B to B, B to C, B to G, B to E. B to B business to business, business with business. आप ऐसे काम करते हैं जहाँ पर आपका मटेरियल कहीं सब इंडस्ट्री में यूज़ होता है। जैसे आप फैब्रिक बनाते हैं तो रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल है, या जैसे आप थ्रेड बनाते हैं, धागा बनाते हैं, तो धागा भी किसी न किसी इंडस्ट्री के लिए यूज़ होने वाला प्रोडक्ट है, है ना। तो B to B, B to C जो प्रोडक्ट आप कंज्यूमर के लिए बनाते हैं, जैसे मॉडुलर किचन बनाते हैं और मॉडुलर किचन जब डायरेक्ट एंड यूजर के लगाते हैं तो बी टू सी है। जब हमारे फ्रेंचाइज या डीलरशिप शोरूम को भेजते हैं तो बी टू बी है। B to G business with government, आज बहुत सारे गवर्नमेंट के ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जहाँ पर हमारे प्रोडक्ट्स लगते हैं तो बी टू जी बोला जाता है। B B to E business with electronic, अब यहाँ पर क्या हुआ कि आप जितने भी डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए अपने प्रोडक्ट को सेल करते हैं, अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, ईबे है, इनके थ्रू भी आपको बहुत अच्छा बिजनेस मिलने वाला है। ऑनलाइन बिजनेस जनरेशन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ऑनलाइन लीड कैसे कैसे जनरेट कर सकते हैं। आप ईमेल marketing कर सकते हैं, ईमेल का बहुत सारा डेटा आपको मिल जाता है। उस ईमेल डेटा के आधार पर आप अपना targeted message, targeted content, targeted video, targeted image अपने टारगेटेड क्लाइंट तक पहुंचा सकते हैं। बी टू बी का भी हो सकता है, बी टू सी का भी हो सकता है, डीलरशिप का भी हो सकता है, रिटेल का भी हो सकता है, आपके ऊपर निर्भर करता है। आप मोबाइल marketing कर सकते हैं। आज मोबाइल फ़ोन की बहुत सारी ऐप्स हैं जो गूगल के प्ले स्टोर पर होती है। जब हम गूगल के एडवर्ड अकाउंट में कोई ऐड लगाते हैं तो वो लोगों के मोबाइल फ़ोन में ऐप्स के माध्यम से शो करती है। जितने भी लोग फ्री ऐप इस्तेमाल करते हैं ना, उन फ्री ऐप को यूज़ करते समय वहाँ पर एडवर्टीजमेंट आता है। तो इस तरीके से आप अपने बिजनेस को एडवर्टाइज करके डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए अपने डिज़ायर्ड रिजल्ट को, चाहे वो सेल्स का हो या वो ग्रोथ का हो, हासिल आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ज़रूरत है अपने सेल्स को और बिजनेस को ग्रोथ की ओर ले जाने के लिए प्रोफाइल मेंटेनेंस करने की। अब ये प्रोफाइल मेंटेनेंस क्या है? देखिए, बहुत सारे लोग कई बार क्या होता है, नेगेटिव कमेंट डाल देते हैं। अब उन नेगेटिव कमेंट को हटा तो आप सकते नहीं हैं, तो उसी क्वांटिटी में, उससे डबल क्वांटिटी में आपको वहाँ पॉजिटिव कंटेंट या कमेंट्स वहाँ पोस्ट कराने होते हैं ताकि आपकी प्रोफाइल प्रॉपरली मेंटेन रहे। आपके बिजनेस से संबंधित इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको शेयर करनी है, इमेजेस सबमिशन करना है, यूआरएल सबमिशन करना है, आर्टिकल सबमिशन करना है, ब्लॉग साइट्स पर जाकर आपको ब्लॉग्स लिखने हैं, आपकी टीम लिखेगी। ऑडियो शेयरिंग, आज बहुत सारे लोग SoundCloud, Saavn, Audiomack, you listen, online reputation management आपको अपनी कंपनी के लिए करना था कि आपकी कंपनी की जो प्रेजेंस है वो एक बहुत बेहतर प्रेजेंस बन सके, ताकि कंज्यूमर का ट्रस्ट फैक्टर जो है ना वो आपकी कंपनी और आपके ब्रांड के प्रति बहुत अच्छा डेवलप हो सके। उसके लिए ज़रूरत है आपके पास एक राइट डिजिटल marketing की टीम होनी चाहिए। पर टीम से आउटपुट लेने के लिए आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि आपको क्या-क्या काम करना है, कैसे काम करना है। तो वो ये सारी चीज़ें जो है ना वो बिजनेस में सेल्स लीड जनरेट करने के लिए, बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाने के लिए, अपनी रिटेल सेल को बढ़ाने के लिए, बिजनेस में नए एसोसिएट, नए पार्टनर, नए डीलर, नए फ्रेंचाइजी एड ऑन करने के लिए ये बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए आप आसानी से अपनी सेल्स को बूम कर सकते हैं। इसीलिए अपनी टीम को डेवलप करें। मैंने बताया था कि कंपनी का स्ट्रक्चर क्या होता है। marketing की एक टीम है जो ऑफलाइन marketing करती है या ऑनलाइन marketing करती है। तो ऑनलाइन marketing की टीम जब ये सारा काम बेहतर तरीके से करेगी तो आपकी कंपनी में लीड जनरेशन बहुत अच्छा होगा। जितना अच्छा लीड जनरेशन होगा उतना ज़्यादा possibility of maturity of client बढ़ती जाएगी। इसके अलावा आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है तो वो क्यू एंड ए में आप लिख सकते हैं और हमारी टीम आपको उसका जवाब ज़रूर देगी। एक रिक्वेस्ट मैं आपसे और करना चाहता हूं कि जो भी नोट्स आप बना रहे हैं उसको साथ-साथ प्रैक्टिकल रूप से अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करना शुरू करें ताकि आप डिज़ायर्ड रिजल्ट को हासिल कर सकें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।